हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका BITCOIN DUNIYA में। मैं संजय दोस्तों, आज की वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं Optimism token के बारे में, op token के बारे में। op token क्या है, क्या इसका यूज केस है, क्यों मैं इसको बोल रहा हूँ Next Bull Run में एक बड़ा जेम हो सकता है, क्यों इसको सोल कॉइन, आर्बिट्रम और बीएनबी का किलर बोला जा रहा है, क्या इसमें पॉजिटिव है, क्या निगेटिव है, और टेक्निकली भी देखेंगे इसका क्या हम लोग टारगेट लेके चल सकते हैं। मतलब पूरी वीडियो जो है होने वाली है op token के बारे में, तो वीडियो को पूरा जो देख लीजिएगा अगर आप लोग op token में इन्वेस्टमेंट करके रखे हुए या op token में इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं। वीडियो को स्टार्ट करते हैं एक छोटे से डिस्क्लेमर के साथ। सबसे पहले बात करें अपने कॉइन मार्केट कैप का 1.19 ट्रिलियन करीब चल रहा है। बिटकॉइन पर जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उनतीस हज़ार आठ सौ चौवालीस डॉलर करीब चल रहा है। अब हम लोग बात करते हैं Optimism के बारे में। अभी इसका price चल रहा है 1.56 डॉलर करीब का। इसका रैंक देखेंगे तो 40 के करीब का है। इसका जो टोटल सप्लाई और मैक्सिमम सप्लाई है सेम है, 4.2 बिलियन के करीब का है। और इसका जो सर्कुलेटिंग सप्लाई है वो 679 मिलियन के करीब का है। मतलब कि टोटल सप्लाई का केवल 15.81% के करीब का मार्केट में भी ट्रेड हो रहा है। इसका ऑल टाइम हाई अगर आप देखेंगे तो 4.57 डॉलर करीब लगाया है, जो कि 31 मई 2022 को आज से एक साल पहले इसने लगाया था। और इसका ऑल टाइम लो रहा है 0.4 सेंट के करीब का, जो कि आज से एक साल पहले 19 जून 2022 को इसने लगाया था। अब इसने जो अपना ऑल टाइम हाई लगाया था वहाँ से इसका price नीचे आया है 1.5 डॉलर करीब का। लेकिन अगर आप इसका मार्केट कैप देखेंगे तो मार्केट कैप अक्टूबर महीने में 2022 में लगभग 150 मिलियन डॉलर करीब था, और अभी आप आगे देखेंगे तो 1 बिलियन डॉलर से भी इसका मार्केट कैप ऊपर चला गया। मतलब कि इसमें पैसा आ रहा है, और इसमें पैसा किस वजह से आ रहा है, इसके पीछे रीजन है दोस्तों ये प्रोजेक्ट। पहले हम लोग बात कर लेते हैं Optimism है क्या। तो Optimism सेम जिस प्रकार से सोल और आर्बिट्रम है लेयर टू प्रोजेक्ट, इसी प्रकार से op token भी है ऑन इथेरियम। ये जो ट्रांजैक्शन फीस इथेरियम को यूज करता है और उसी के सिक्योरिटी पे चलता है। लेकिन अगर आप ट्रांजैक्शन फीस के मामले में देखेंगे तो इथेरियम से ये हंड्रेड एक्स से भी चीपर है। मतलब ये है कि इथेरियम पे पर ट्रांजैक्शन बारह डॉलर लगते हैं, तो इसमें अगर आप देखें तो point zero one two cent के करीब लगेगा या उससे भी कम लगेगा। और भी डिटेल के लिए आप इसके वेबसाइट पे आएंगे, op स्टेक करके दिखेगा, जो कि इसका मेन टेक्नोलॉजी है। और आज के समय आप लोग सुन भी रहे होंगे बहुत सारे न्यू चैन इस पे डेवलप हो रहे हैं। जैसे कि आज से कुछ दिन पहले आपने सुना होगा ओपी बीएनबी टेस्टनेट करके, तो ये इसी पे डेवलप किया गया है। और इसके अलावा आप सभी ने Coinbase एक्सचेंज के बारे में सुना होगा। बाइनेंस के बाद अगर आप स्पॉट एक्सचेंज में आगे देखेंगे तो ये सेकंड नंबर पे आता है। तो Coinbase का जो चैन बेस है वो भी op स्टेक पर ही बिल्ट है। ये Coinbase का जो चैन बेस है बेस नाम से, आप इसके ट्विटर अकाउंट पे आके देख भी सकते हैं। इसमें बताया गया है open source and build on the OP stack. और इसके अलावा इसका जो वेबसाइट है उस पर भी आप आगे देख सकते हैं। Open source powered by Optimism, based is build on Optimism's open source OP stack. तो इसके टेक्नोलॉजी पे ये बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट आ रहा है। और इसके अलावा अगर आप कॉइन मार्केट कैप में आगे देखेंगे तो टॉप Optimism इकोसिस्टम token देखेंगे तो ये भी आपको अच्छे खासे लेवल पे देखेंगे। मतलब कि इस पे अच्छे खासे लेवल पे प्रोजेक्ट बिल्ड किए जा रहे हैं। ये Coinbase का चैन बेस है जो कि जल्द ही लॉन्च होने वाला है, तो आने वाले समय में ये एडॉप्ट भी कर सकते हैं। तो एडॉप्ट से रिलेटेड कोई भी अनाउंसमेंट आएगा तो ये ट्विटर अकाउंट पर करेंगे, तो इसके ट्विटर अकाउंट को आप लोग फॉलो करके रख सकते हैं। और जो भी टास्क इनके द्वारा बताया जाएगा उसको आप कंप्लीट करिएगा और इनके एडॉप्ट में पार्टिसिपेट कर लीजिएगा। और वो एडॉप्ट भी बड़ा होने वाला है, क्योंकि मैंने आप लोग को बताया कि बाइनेंस के बाद Coinbase एक्सचेंज ही है और इसका चैन बेस आना जो कि बहुत बड़ी बात है। और उससे भी बड़ी news दोस्तों Optimism के लिए है कि Coinbase का ये जो base chain है वो इसके ऊपर आ रहा है। और यही कारण है, अगर आप लेयर टू टोकन्स आके मार्केट में देखेंगे तो फर्स्ट नंबर पे आपको मैटिक दिखेगा, सेकंड नंबर पे आर्बिट्रम दिखेगा और थर्ड नंबर पे आपको Optimism देखने को मिलेगा। और इसी वजह से इन टोकन्स का इसको कंपटीटर बोला जा रहा है, इन टोकन्स का इसको किलर बोला जा रहा है। मार्केट कैप के हिसाब से देखेंगे तो आर्बिट्रम से ज़्यादा दूर नहीं है, ये 1.5 बिलियन के करीब का है, ये 1 बिलियन के करीब का है। पॉलीगॉन अभी इससे बहुत ज़्यादा ऊपर है, ये लगभग 7 बिलियन के करीब का है। अब ये तो हो गया ओपी token के बारे में सारी पॉजिटिव चीज़ें। अब इसमें निगेटिव चीज़ क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसका सबसे बड़ा निगेटिव ये है कि आज से कुछ दिन पहले आप लोगों ने news सुना भी होगा, मैंने इसके बारे में कवर किया था, 30 मई को लगभग पाँच सौ सतासी मिलियन वर्थ के ओपी token अनलॉक हुए थे। और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो इसका price लगभग 1.6 डॉलर करीब चल रहा था और ये आ गया लगभग 1.1 डॉलर के करीब का। और मैंने यहाँ पे जैसा कि आप लोगों को बताया कि इसका 4.2 बिलियन के करीब का टोटल और मैक्सिमम सप्लाई है, लेकिन मार्केट में लगभग 15 से 16 परसेंट के करीब ही जो है आया हुआ है और ये समय समय पे इसका token अनलॉक भी हो रहा है। तो ये देखा जाए तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है Optimism token के लिए। जैसे जैसे ये token मार्केट में आते रहेंगे वैसे वैसे अगर इसमें वॉल्यूम नहीं आएगा तो इसका price आप लोग को नीचे जाते हुए भी देख, दिखा जा सकता है। लेकिन अच्छी बात क्या है इस प्रोजेक्ट को लेके कि इसका जो मार्केट कैप है, इसमें जो पैसा है वो लगातार भागों में आ रहा है और इसके द्वारा जो डेवलपमेंट किया जा रहा है अपने इस प्रोजेक्ट पे, वो ओपी token का अनलॉक शेड्यूल क्या है वो आप यहाँ पे आके token अनलॉक्स करके एक वेबसाइट है वहाँ पे आके देख सकते हैं कब कब इसकी अनलॉकिंग होने वाली है। बात कर लेते हैं टेक्निकली, तो अभी 1.5 डॉलर करीब चल रहा है। अगर बेस इस समय लॉन्च होता है तो अभी इसको अच्छा सपोर्ट मिला है 1.5 डॉलर के करीब का, तो यहाँ से इसका price लगभग दो डॉलर या उससे भी ऊपर जा सकता है। और वहीं सपोर्ट की बात करेंगे और बाइंग जोन की बात करेंगे तो ये मैंने जो ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखा है इसको हमेशा से ये सपोर्ट बना के चल रहा है। अभी आज से कुछ दिन पहले ग्यारह जुलाई को भी इसको टच करने की कोशिश किया और जब token अनलॉक हुआ था तो उस समय जब ये डंप लिया था तब भी यहाँ पे एक अच्छा सपोर्ट बनाया है। तो बाई करने के लिए मेरे हिसाब से 1.4 या 1.5 डॉलर से लेके लगभग 1.1 और 1 डॉलर के बीच में बाई करना एक अच्छा जो है price रहेगा। लॉन्ग टर्म टारगेट या Next Bull Run के लिए अगर हम देखें तो ये अपना ऑल टाइम हाई से ऊपर भी जा सकता है पाँच डॉलर से लेके दस डॉलर के बीच में। कारण क्या है, ये अच्छे खासे लेवल पे इसे डेवलपमेंट चल रहा है। इसके अलावा जो इसका token अनलॉक हो रहा है ये सबसे बड़ा इशू है। लेकिन अगर सोल Coin के बारे में बताएं तो सोल Coin जब आया था तो उस समय ये टॉप हंड्रेड में भी ये coin नहीं रहता था, लेकिन अपने डेवलपमेंट की वजह से इसका price 200 डॉलर से भी ऊपर गया था और इसका भी token समय समय पे अनलॉक हो रहा था। तो कुल मिला जुला के यही है कि अगर इस, इस प्रोजेक्ट पे जो इसकी टीम है काम करती रहेगी, अच्छा अच्छा अपडेट लेके आती रहेगी। तो जब token अनलॉक होगा तो उस समय भले थोड़ा सा price का नीचे जाएगा, लेकिन लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखें तो एक अच्छा ये अपट्रेंड ले सकता है। तो मेरे हिसाब से अगर आप लोग लॉन्ग टर्म के लिए पॉलीगॉन, आर्बिट्रम या सोल कॉइन या इसके अलावा बीएनबी आप लोग ने होल्ड करके रखा होगा तो उसमें से जैसे उसको अगर आप 100 coin होल्ड कर रहे हैं तो इसमें से लगभग 10 coin आप जरूर होल्ड करके रखिएगा। और ये लॉन्च हुआ बेयर मार्केट में, उसके बावजूद ये चार डॉलर साढ़े चार डॉलर करीब चला गया था। जब बुल मार्केट आएगा तो एक अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है, लेकिन इसका पॉजिटिव और निगेटिव दोनों बातें मैंने आप लोगों को बता दिया है। तो अगर आप लोग इस प्रोजेक्ट में जा रहे हैं तो अपना खुद का एनालिसिस भी कर लीजिएगा। अपना crypto मार्केट है, यहाँ पे कोई भी चीज़ पॉसिबल हो सकती है, तो ऐसा कोई भी पैसा crypto मार्केट में न लगाएं जिसके खोने से या जिसके चले जाने से आपके पर्सनल लाइफ पे कोई इफेक्ट पड़े। तो ये इन्फॉर्मेशन दोस्तों इस वीडियो में, अगर आप लोग को बाइनेंस एक्सचेंज पे बैंक अकाउंट से पैसा डिपॉजिट और विड्रॉ करने में कोई दिक्कत आ रही है तो आप लोग परसों वीडियो जाके जरूर देख लीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में ऊपर आई बटन दे दूंगा। मैंने आप सभी को बाइनेंस पे पीयर टू पीयर किस प्रकार से करना है और एक्चुअल तरीका क्या है उसके बारे में बताया हुआ। बाकी वीडियो अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। अभी के लिए बस इतना ही, जय हिंद।